शुभम भवतु। आइए आज देखते हैं five top secrets of cash drawer vastu. देखिए, cash drawer vastu में किस प्रकार से होना चाहिए, कहाँ खुलना चाहिए, उसका कलर कौन सा अच्छा है, मिरर इज इट सुटेबल और नॉट, digital transaction क्या होता है और लॉकर और सेफ कहाँ रखना चाहिए, ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगी, तो आप ये वीडियो एंड तक देखेंगे। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है कि vastu में cash drawer या तिजोरी, सेफ, व्हाटएवर किस दिशा में खुलना चाहिए। Mainly it should open towards north, यानी कि North direction में खुलना चाहिए, उत्तर दिशा में। vastu अकॉर्डिंग जो मेन ग्रंथ है मयमतम, मानसारम, समरांगन सूत्रधार, सभी में इसका रेफरेंस आया है। साथ ही साथ इफ यू सी ग्लोबल, पृथ्वी का अगर आप ग्लोब देखते हो तो North direction में जो मोस्ट डेवलप कंट्रीज है वो सबसे ज़्यादा ऑक्यूपाइड है। jyotish पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखते हो तो कृत्तिका नक्षत्र से लेके साढ़े तेरह जो देव नक्षत्र है वो पूरे नॉर्थ में ऑक्यूपाइड है। नॉर्थ का इतना इंपॉर्टेंस है। हाँ, और साइंटिफिकली अगर आप इसे जानना चाहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है कि cosmic rays का flow, its origin from north. North से ओरिजिन होता है, साउथ तक वहाँ पे ड्रेन होती है लास्ट में। तो नॉर्थ से जो ओरिजिन है वहाँ से फुल ऑफ कॉस्मिक एनर्जी होती है स्टार्टिंग में। इसके लिए वहाँ से नॉर्थ में अगर आप कैश, अगर आपका ड्रॉर खुल रहा है तो वो हमेशा एब्यूंडेंस यानी कि फुल रहेगा, ग्रोथ होती रहेगी। अब ये तो फेसिंग हुआ। Next very important is placement, कि होना कहाँ चाहिए। तो vastu में जो नॉर्थ सेंटर है, vastu का जो पूरा उत्तर दिशा है, वहाँ पे इसकी प्लेस होनी चाहिए। और ये खास बात जरूर ध्यान रखें कि नॉर्थ जो है vastu का direction, it should be proper north, not tilt और शिफ्टेड, अदरवाइज ये इफेक्ट आपको नहीं मिलेंगे। तो vastu का ट्रू नॉर्थ जितना सही होगा उतना ही आपको इसके रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। नॉर्थ में यानी कि उत्तर दिशा में अपना कबर्ड, अपनी तिजोरी रखें और उसको खोले भी उत्तर दिशा में। बहुत लोग उसे साउथ साइड में रखते हैं, लेकिन साउथ साइड में रखने से वो जितना का उतना ही रहता है, ग्रोथ नहीं होती है। जब आप नॉर्थ में रख के नॉर्थ फेसिंग खोलते हो तब मैक्सिमम ग्रोथ होता है। हाँ, अगर बाई चांस पॉसिबल नहीं है north facing opening, then you can open it towards east, पूर्व दिशा, लेकिन पश्चिम या दक्षिण में कभी नहीं खुलना चाहिए। समरांगन सूत्रधार का ये श्लोक मैं आपको बताती हूँ। द्रव्यम न अधोमुखम कार्यम प्रत्यज्ञानम न च पश्चिमाग्रे परिक्लेशो दक्षिणाग्रे तो शून्यता। इसका मतलब यही है कि अधोमुख करके नहीं रखना चाहिए और साथ ही साथ पश्चिम में नहीं खुलना चाहिए, अदरवाइज उसमें क्या होगा, क्लेश होगा, यानी कि झगड़ा हो सकता है कोई प्रकार का। और अगर दक्षिण में खुलेगा तो शून्य, मतलब आप जितना, अ, मेहनत कर रहे हो उतना सेविंग नहीं होगा, कम से कम होगा। इसके लिए हमेशा उत्तर में ही खुलना चाहिए और उत्तर में ही रखना चाहिए। बाई चांस पॉसिबल अगर आपको नहीं है तो फिर पूर्व में ओपनिंग वाला आप ले सकते हो।
तो ये हमारा फर्स्ट पॉइंट। सेकेंडली, मिरर कहाँ होना चाहिए? देखिए, जब भी आप कपबोर्ड नॉर्थ फेसिंग खोलते हो तो उसको बाहर से मिरर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि North direction से जो positive एनर्जी आ रही है, जो कॉस्मिक फ्लो आ रहा है, वो स्टॉप करेगा, अपोजिट रिफ्लेक्ट करेगा। सो मिरर बाहर से नहीं होना चाहिए, not from outside of the cash और जो भी सेफ आपका। लेकिन हाँ, अंदर से मिरर ज़रूर होना चाहिए, ताकि इमेजिनरी आपका जो आपने उसमें रखा है, जो भी आपका कैश है, jwellery है, treasury है, आपके जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, एफ डीज़ है, या जो भी आपके एटीएम कार्ड्स एंड ऑल आजकल जो आप रखते हो, ये सब प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स है, तो ये सब मल्टीपल हो जाएंगे। इसलिए अंदर से आप तिजोरी को ज़रूर मिरर लगा सकते हैं, बाहर से मिरर बिल्कुल भी ना लगाएं। Now most important point, colour कौन सा होना चाहिए? देखिए, gold का कौन सा कलर है? गोल्डन कलर। पहले तो gold की करेंसी होती थी, गाय बछड़े की उस पर प्रतिमा होती थी, देवी देवताओं के पिक्चर्स होते थे, उसको ऐसा बोला गया कि अधोमुख यानी कि उल्टा भी करके नहीं रखते थे। फिर silver कॉइन्स आए, कॉपर आए, अब उसके बाद हम लोग तो पेपर ले <laughs> पेपर इसमें आ गए हैं, और उसके बाद तो पेपरलेस ट्रांजैक्शन में आ गए। पहले तो भी हमारी पेपर की करेंसी थी, आजकल तो ज़्यादा हम लोग चलन किसका कर रहे हैं, डिजिटल का। तो देखिए, gold का जो लेकिन येलो कलर है वो कुबेर देवता से भी रिप्रेजेंट करता है, और गोल्डन यानी कि पीला कलर जो है आप तिजोरी में अंदर बाहर कहीं भी दे सकते हैं। साथ ही साथ ग्रीन कलर भी बहुत प्रोग्रेसिव होता है। ग्रीन कलर जो है जैसा ग्रोथ का होता है, ट्री फॉर एग्जांपल जैसे छोटे से बड़ा एकदम हो जाता है, उसकी प्रोग्रेस होती है, ग्रोथ होती है। आप भी चाहते हो कि अगर आपकी ग्रोथ हो, so you can go for green. हाँ, आपकी जो डेस्टिनी है आपको मिलेगा, फिर ये सब क्यों करना, ये सब फालतू की बात है। देखो, मैं एक एग्जांपल आपको दे रही हूँ। If you have to go for the tenth floor, हाँ, और for any apartment, what you will choose, steps और lift? Mostly I think you will choose the lift. So आपको लिफ्ट अप होना है, आपको आपका हार्डवर्क कम करना है, आपको आपकी ग्रोथ मैक्सिमम करना है, तो आपको ये सब फंडे तो यूज़ करने हैं ना। अभी मैंने आपको साइंटिफिकली रेफरेंस दे दिया, vastu का रेफरेंस दे दिया, jyotish का दे दिया, ग्लोबली दे दिया, अब और क्या चाहिए? So you experience it, mainly you experience it, for try it for one month and then you will see the results. This is the best certificate, isn't it? Okay, now we have the fourth option, lockers, safe. घर में तो आप रखते हो, vastu में ऑफिस में वगैरह रखते हो, और कहीं बैंक में अगर आपका सेफ है, लॉकर है, तो आप वहाँ भी नॉर्थ फेसिंग वाला खुलने वाला उनको रिक्वेस्ट करके ले सकते हैं। हाँ, और उसका जो लकी नंबर है, यानी कि न्यूमरोलॉजी अकॉर्डिंग आपको जो नंबर सजेस्टेड है, उसको भी आप उनको रिक्वेस्ट करके ले सकते हो। इसको करने से जो एनर्जी है वहाँ की, आपकी जो एनर्जी है वो एकदम मैक्सिमम मल्टीप्लाई हो जाएंगी। और हमने मनी मल्टीप्लाई का एक वीडियो भी लिया है, उसको भी आप देख सकते हैं। लेकिन ये न्यूमरोलॉजी का जो एक कंसेप्ट है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। हाँ, और कलर जो मैं आपको बता रही थी तिजोरी का, साथ ही साथ आप ऑफिस का भी कलर यूज़ कर सकते हैं according to your birth chart. अगर आपके जो ग्रह सूटेबल है वो उनसे रिलेटेड अगर आप कलर यूज़ करते हो आपके ऑफिस में, वर्क प्लेस में, even at your home, it will be more abundance, it will be more suitable with prosperity.
लेकिन वो पर्टिकुलर है, it differs from person to person. हाँ, अगर आप उसकी कंसल्टेंसी चाहते हो तो हमारी Vastugalaxy टीम को कांटेक्ट करें। आजकल जो digital transactions चल रहे हैं, पेपरलेस है, इसमें क्या यूज़ होता है? मोबाइल या फिर कंप्यूटर, जो भी स्क्रीन का है, इसमें मैक्सिमम यूज़ है। तो देखिए, digital transactions में एक बात ज़रूर ध्यान रखें कि आप खुद एनर्जाइज हो जाए, vastu एनर्जाइज हो जाए। सुबह सुबह आपको उठना चाहिए, योग प्राणायाम करना चाहिए। आपकी vastu भी जितनी मैक्सिमम एनर्जेटिक होगी उतना आपको positive इफेक्ट आएगा। नहीं तो मैं आपको बोल रही हूँ नॉर्थ में कैश फ्लो होना चाहिए, नॉर्थ में ओपनिंग करो और साउथ में अगर आपके कोई प्रॉपरली नहीं है, गड्ढा आ गया है, तो आपका फाइनेंशियल लॉस होता रहेगा। इसलिए vastu भी एनर्जेटिक होनी चाहिए, vastu की पॉजिटिविटी अच्छी होनी चाहिए। हो सकता है कि vastu में अगर कुछ फॉल्ट है तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम आ सकती है, jyotish में भी कुछ फॉल्ट है तो प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए भी आप हमको कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि vastu की एनर्जी किस प्रकार से है, positive है कि नहीं, वो आप चेक करा सकते हैं। हाँ, तो vastu अगर positive है तो फिर नॉर्थ में अगर आप आपकी कैश खोलते हो तो इट्स बेस्ट। और digital transaction भी आप अगर North साइड में बैठ के करते हो, जो पूरा अकाउंट का सिस्टम है, क्या जो आपका वर्क वर्किंग का है, जो आपका मेंटली मतलब आपको जो सब माइंड का प्रोफेशन जो आपको काम करना है, मेनली आपका पूरा जो काम है आपके थिंकिंग प्रोसेस से चलता है, तो आपको नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्ट ही प्रेफर करनी पड़ेगी digital transactions या जो भी मतलब आ, काम के लिए, वर्क स्पेस के लिए, क्योंकि उसी से आपको जो है अर्निंग्स होगी। तो मैक्सिमम अगर आप आपकी प्रोग्रेस चाहते हो, ग्रोथ चाहते हो, तो take a benefit of north and north east for sitting for in the office और एट द जहाँ भी आप घर पे बैठ के काम करते हो। और जब भी आप पढ़ाई करते हो, जब भी नॉर्थ में फेसिंग करके पढ़ाई करो, ताकि इन फ्यूचर जब आप उससे रिलेटेड जब आप मनी का मतलब आप जब अर्निंग्स करोगे तो वो आपको फिर से क्या हो जाएगा, एकदम बेनिफिशियरी हो जाएगा। सो ये टिप्स आप देखते रहिए और हमारे चैनल को subscribe करते रहिए, आपके फ्रेंड्स के साथ share करिए, comment करिए, Like करिए। शुभम भवतु।